ठीक है आ रहे है लास्ट हमने लेक्चर स्टार्ट किया था बाया मॉलेकूल्स का क्लास में हम प्रोटीन और डी एन ने एंड आरने को हम डिसकुस कर चुके थी I have already told you about the biomolecules कि ये दो काटेगरी में divided होते हैं यह सब हमने डिसकस कर लिया था, जिनका साइज लार्ज होगा और माइक्रोजन का साइज चोटा होगा, और पीशिव मॉलेकुलर वेट हमने इनको दो में डिवाइट किया था, पर एक्जामपल, जो प्रोटीन है, वो क्या है, अब दिसकस किया था, नुकलिक असिट जो है, दाट इस इस इमक्रो मॉलेकुल, लेकिन यह न्युकलिक टाइट्स का बना होता है, इस इस माइक्रो मॉलेकुल, अभी हम नेक्स टॉपिक को डिसकस करेंगे, वो क्या है, कार्भोहईड्रेट्स, का जो जनरल फॉमला है, इस इस C, Cn, H2n, and On, इन्हें हम हाइड्रेट्स ओफ दी कारवन भी बोलते हैं, दूसरा, कार्भोहईड्रेट्स जो होते हैं, अब जैसे मैंने पहले बताया था, कि प्रोटीन्स जो हैं वो हम आइननस के वने हुए है, नूकलीक असेड्स जो हैं वो झ्यूकले टाइट्स के वने हुए है, ऐसे ही फिशुगर्स होते हैं, जो में हमने डिसकस करना है वो है पॉली सेकराइड्स, you all know the meaning of the poly poly means many saccharides means sugar unit जब बहुत सारी sugar units combine होंगी तो क्या बनेगा poly saccharide जब बहुत सारे amino acids combine होते हैं तो protein बनता है बहुत सारे nucleotides combine होते हैं तो nucleic acid बनता है उसी तरह बहुत सारी sugars combine होते हैं तो poly saccharide बनता है जब एक sugar unit होगी तो हम उसको बुलेंगे Monosecuride, दो शुगर यूनिट्स होंगी तो डाई, तीन होंगी तो ट्राई यूनिट्स, ट्राई सेकिराइड, अगर 3 to 7 यूनिट्स होंगी तो हम उसको Oligo का नाम देते हैं, Oligo का Hindi में मतलब है कुछ, और पॉली सेकिराइड, जब अब 2,000 मॉली, अगर 1000 तक की शुगर यूनिट्स कंभाइन हो जाती हैं, तो ऐसे large size की सेकिराइड को हम नाम देते हैं, पॉली सेकिराइड का, डेली बीचिस पर जब हम शुगर के नाम जानते हैं, वह हैं glucose, fructose, lactose, starch, cellulose, अभी में जो में इन शुगर हैं, उसको हम डिटेल में डिसकस करेंगे, जो glucose है, हमारी बॉड़ी के में शुगर है, जब भी हम फेंट होने लगते हैं, तो सबसे पहले instant source of energy में glucose दिया जाता है, this is the monosecuride, मतलब एक single sugar unit है, lactose, जो हमारे दूद में प्रेजन होती है, this is die securide, means दो sugar unit combined है, starch, जो हमारे plants में होती है, cellulose plants में मिलती है, kaitin cell wall के अंदर होती है, this is the polysecuride, एक sugar है, रेफिनूस, जो शुगर बीट के अंदर, बीट रूट जिसको हम हिंदी में चुकुंदर कहते हैं, उसके अंदर मिलती है, this comes under the category of oligo securide, this was all about the general introduction about the carbohydrates, की sugar units के नंबर के basis पे हमने इनको नाम दिया है, एक unit mono, दो unit dye, तीन unit try, कुछ oligo securide, और बहुत सारी units है, तो वो poly securide, यह उनके कुछ examples है, now we'll discuss about them one by one, first है mono securide, सबसे simple sugar होती है, यह single unit of the sugar, Carbohydrates का general formula है, Cn, H2n, On, हम discuss कर रहे हैं about the mono securide, keep in mind, कि यहां पे sugar unit एक ही रहेगी, carbon number vary करेगा, अगर carbon number 3 है, means N is equal to 3, तो formula क्या होगा, C3, H6, O3, this is the simplest carbohydrate, अर्थ पे, कभी भी इससे कम carbon number का, carbohydrate exist ही नहीं करता, क्योंकि इससे कम carbon number पे, valency satisfy नहीं होगी, इसी तरह से अगर N is equal to 4 है, तो क्या हो जाएगा, C4, H8, O4, N की value हम यहां पे बुट करेंगे, 3 carbon है तो, C3, H6, O3, 4 carbon है तो, C4, H8, O4 and so on, इस तरह से अलग-अलग number पे यह vary करेगा, लेकिन यह sugar unit कितनी है, सिर्फ एक ही है, जो हम main discuss करेंगे, वो है hexosis, hexosis का मतलब होता है, जिसमें 6 carbon हो, अगर आप carbon number को 6 मान के चलोगे, तो formula क्या हो जाएगा, C6, H12, O6, इसके अंदर हम यह value को put कर रहे हैं, carbon number 6 है, जो यह main sugars है, हमारे body में glucose और fructose, fructose वो sugar है, जो हमें fruits में मिलती है, इन में 3 carbon, 4 carbon, 5, 6, 7, हम किसी को पी detail में discuss नहीं करेंगे, सिरफ 6 carbon को discuss करेंगे, let me clear one thing, कि जो सबसे simple sugar है, earth पे, this is the glycer aldehyde, तीन carbon वाली, तीन carbon से कम में कोई भी sugar exist नहीं करती, इसको reference sugar भी माना जाता है, reference carbohydrate भी कहते हैं, वो हम बाहन में discuss करेंगे, कि सबसे कम carbon वाला, जो हम टिटेल में discuss करने वाले हैं, these are the glucose and fructose, which are having carbon number 6, C6, H12 and O6.